हेलो दोस्तो वेलकम बेक टू माई जैनल दोस्तो फ़ल हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही लाबदायक होते हैं इसलिए हमें फ़लों को ज्यादा से ज्यादा खाना चाहिए हम सभी ने कहीं तरह के फ़ल खाये होगे तो याद करें आपने लाश्ट कब सबसे महेंगा वाला फ़ कौन सा है वैसे हम ऐसे ज्यादतर भारत ये लोग 500 से 600 रुपय किलो से महेंगे फल नहीं खरिते हैं आज हम आपको दुनिया के पांच ऐसे फलों के बारे में बताने जा रहे हैं जिने आप कभी नहीं खा पाएंगे ऐसा नहीं है कि यह फल जहरिल है या उन पर किसी ने किसी रसुकदार अमेराजा की टेबल पर ही देखा जा सकता है बता दें यहां बेहत दुरलब है इसकी किम्मत करोडों में है इसकी खार्चित का अंदर ज़र आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इसे खरिदने के लिए बोली लगाई जाती है और सबसे महेंगी बोली पर इसकी निलामी होती है हाल ही में एक ओक्षन में 75,000 यूरो यानी सांट लाग 10,286 रूपय में आप सो पचास ग्राम टफल बेचा गया था मरसब से महेंगा बताया जाता है नमबर टू पर है यूबडी खर्बूजा यूबडी नाम के खर्बूजे के बारे में आप नहीं जानते होगे यह जापान में उगये जाते हैं खाने में बहुत स्वादिष्ट होते हैं इनकी मिठास आपको दिवाना बना देगी तबी तो इस खर्बूजे की किमत 15,33,000 रूपय है यह जापान के सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला फल है करिज जापानी इसके बहुत ज़्यादा दिवाने भी है और इनकी इतनी मोटी रकम भी देते हैं इसके बाद नमबर त्री पर है रुबी रोमन अंगुर आपको इनकी आकार को देखकर धहरानी होगी इन अंगुरों का आकार पिंग-पॉंग गेंग के आकार जैसा होता है इन अंगुरों की खेती बहुत ही दुलब होती है अगर आप ये अंगुर खाना जाते हो तो आपको अंगुर के एक गुच्छे की कीमत 2,66,000 रुपे चुकाने पड़ेगी ये अंगुर के वल जापार में ही उगल जाते है इसके एक गुच्छे में 30 अंगुर होते है और एक अंगुर का वज़न लगबंग 20 ग्राम होता है नंबर फॉर पर है तैयोन तमागो आम तैयोन तमागो आम को सुरज के अंडे के नाम से भी जाना जाता है इस आम के बारे में साइद आपने सुना भी नहों बता दे कि एक जोड़ी की किमत दो लाक रुक्ये है यह बड़े से अंडे के आकार का होता है इसे जापान में उगाये जाता है ताजब के बात यह है कि इतना महंगा फल होने के बावजुद यह फल सबसे कम उगाये जाता है और लास्ट में नमबर 5 पर है स्क्वायर तर्बुच आपने अभी तक गोल तर्बुच ही देखे होगे मैंने भी गोल ही देखे है लेकिन आज चोकोर तर्बुच भी देख लीजिए इस तरह के तर्बुच जापान में उगाये जाते हैं सिर्फ चोको नी नहीं जापान वाले हार्ट सेप तर्बुच भी उगाते हैं बता दे ऐसे एक तर्बुच की कीमत तेपकवन हजार रुपे है इनका वजन पांच कीलो से उपर होता है अब आप सूच रहे होगे कि तर्बुच का आकर चोकर कैसे होता है दरसल इन तर्बुचों को विक्सित होते समय चोकर ये हार्ट सेप वाले बॉक्स में उगाया जाता है इसलिए तर्बुच चोकर ने हार्ट सेप आकर में तयार हो जाते है ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि गोल तर्बुच के अपक्सा चोकर तर्बुच इजितू केडी है आज के इस वीडियो में बस इतना ही आसर करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शरूर करना और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कॉमेंट में ज़रूर बताए फिर मिलेगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार